क्या है वाहिश भाई यहां का खड़ाई है अरे पद्रू वो वैश भाई तुम्हें तो पॉट्टियों से दूर भागते थे ना आज ये पॉट्टियों के आश्रम के सामने क्या कर रहे हैं है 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 हुआ ऐसे कि वो साइकल से साइकल टकरा गई ना जिए हैं आपका दिल भी टकरा गया क्या है ऐसे कुछ है अब तो उनकी बगड़ जिया भी नहीं जाता है कि दूसरी मुलागत कैसे करूं मैं समझा ताहूं ना ये आपके सरर्पो क्या लगा है हो वह साइकल टकरने से चोट अपनी साड़ी फाड़ के मैश भाई आपका काम बन गया अब एक नई साड़ी खरीद को उनको जागो देड़ालो पताच साड़ी खरीदने के लिए मुझे वो जाड़ी ढूड़ने पड़ेगी जिस पे नोट लटकते हैं अरे जाड़ी काई को इतना बड़ा जार जो आपका मेरी सिवा कोई नहीं और मेरा भी आपके सिवा कोई नहीं ना यह रखो पैसे साड़ी खरीद को मेरे ओने वाले बावी को देड़ालो अब एस्क्यूज मी अरे आप आप यहां क्यों आपके लिए साड़ी लाया हूं उस दिन आपके साड़ी खराब होगी थी ना मुझे पट्टी बांदे में देखे हम आपका नाम पुछर भूल गए अरे इसलिए तो मैं यहां आया हूं आपको अपना नाम बताने मेरा नाम है मेरी कहानी भी आप जैसी है जात पात का पता नहीं मैं भी आपकी तरह गुरू जी को मिल गया था उन्हों नहीं मुझे पढ़ाय लिखाया ग्रेजूट बनाया वह भी फस्क्लास और आजकर मैं नोकरी की तलाश कर रहा हूं रेश्मा सिस्टर सुपरियर बुला रही है क यार बद्रूर समझ में नहीं आता के सिस्टर सुपरियर से शादी के बात कैसे करें तुम्हें फिकर लगो करो महेश बाई यह बादर सुपरियर है न यहां पर मैं वहां दूले का बामा बनके जाऊंगा अच्छा तो आप महेश के बाप हैं हुँँँ मैं इनका ईक लवता बाप हूँ और इनो मेरे लवते बेटे हाए हम दैन ऐसा बेटा दूसरों को तो क्या मेरे को खुदको नहीं वा न महां दैन कर रहे हैं तो नहीं नहीं यह आगे बोलो ओ बोलता हुँ ना वैसे रिष्टे तो बल्ला क्या है लेकिन मैं खबूल नहीं किया लेकिन जब देमेज भाई मेरे को बाबी के बारे मैं मान गया बावी और तुम बाबा अईयो मैं गड़बड कर दिया ना इदर की बात उदर और उदर की बात इदर करको पॉय फसगा फस को तुम उसी बास गये थे जब तुम यहां आये थे तुम हमको एक बात बताओ तुम बात तो हैदराबादी जैसा करता है लेकिन तुमारे ये दाड़ी रजस्थानी है वो खिस्सा क्या है ना सिस्टर हमारी अम्मा अइदराबाद की और हमारे बावा राजस्तान की इसलिए हमारी दाड़ी उल्दी आती देखो पूरे हाथ में आगए ना पोल खुल गया था जब रिश्मा ने हमको सब कुछ बता दिया था कि महिश भी अनात आश्रम से है राजुट है नौकरी ढूंगता है और रिश्मा से प्यार करता है और तुम महिश का दोस्त है तुमारा नाम बद्रू है और हमको लड़का पसं अब क्या होएंगा मैं बताती हूं न अब क्या होंगा शादी होंगा कोव filthy एक बाद बोलोma sister रोलोम मेरे कुआ चाहा हम की शादियां बोत तेन लगतीना देखो मागत अच्छा непहा आशत क्लाप्ड़ा ने होई न रहा भालभा कंश्य inherently कंशाइब और शाइया करता बुखेत लगात पेलिशतल ड़ाए तीम बरैबर बंता बदरू एक बात और बोलू सिस्टर बोलो तुम्हारे आशरम में कोई नेरा लायक है देखो बद्रू तुम सिस्टर उन साथ बदवाशी करो गरे मैं तो सिस्टर तो गड़त दवा लेगे लो अधा हलू हलू सिस्टर हलू हलू रिश्मा उपर वाले ने मेरी सारी इच्छाएं पूरी करती है अब एक चाह रहा है कि हमारा भी वंश्यों इंसानों का वंश्यों मेरी भी यही आर्जू है अरे यह क्या है मशीन है तोचा कि अडोस पर उसकी कपड़े सीऊंगी अच्छी बात है मेरी हेल्प हो जाएगा और मेरे टाइम भी पास हो जाएगा कि है बत्रूफ तेरे को खुशकभरी सुनाता हूँ मेरे को बत्चा होने वाला त्या हो ले जैसी बाता कर रहे वही तुम्हारे को कहां से बच्चा बैदा हुईंगा शायद बाभी को होने वाला हुईंगा अरे तु समझ गया कि नहीं अरे बिटिया बिटिया सुन चरा इमएश अंकल खाँ को गए उनके पेट में दर था तो आंटी उन्हें पिटल चोड़ने गई उल्टा बोलवें ना अंटी के पेट में दर धोईंगा अंकल उनको लेकर आस्पिटल गई उनका लेटर तो बड़ा कर जल्दिकार चल्दिकार अंको फॉरेस्ट आफिसर के नोग्रे मिले वर्गारे नोग्री क्या अंगा तरी बच्चे का पाइदा होते हैं अंग मैस भाई मैस भाई क्या हुआ हुआ बद्रू है तेरी भावी मैरे बाप चले गए मैरे बाप बन गया तुछ चाचा बन गया तो ऐसा बोला ना अपके लिए भुश्कपरी लाए ना देखो तुमको सरकारी नौकरी मिल गई पॉरेस्ट आफिदर की अब तो सरकारी गाली सरकारी बंगला अंगा वह अंगा वह लेकिन भाई एक बात बो मेरे पतीजे का नाम तुम लक्की रखना देखो क्या अलक लेको आया देख बतरू आज तक जिंदगी में जो कुछ अच्छा हुआ है सबसे पहले उपरवाला आओ उसके बाद तेरा ऐसान है बच्पर यह हो एसान का नाम नको लो वरना मैं तुमको अपना मूर नहीं आओ… जोले, जोले, आँचा, आब जाए, आओ. अजा आजा, आजा. Very good, Let's Try, Let's Try. Very good, have a a, Het Mountains. कि अपनी के पोई स्कूल जाने का है हाँ कि कामेन कि आप आप यह हैं यह यह तो ऐसी बात हुई किसी ने मुझसे पूछा कि तुम रोते क्यों हो मैंने का मेरी सूरत यह आप हेडमाठर के रूमें आये हैं ना मैं आप कुछ अपराइसे लगता हूं जी नहीं तुरत में जाएए सीरत पर जाएए पोदिशन पर जाएए आप घबराये नहीं आप मेरी बेहन जैसी है कि आ है कि मेरी एक साइड के बत्ती है ना जलती है और बुझती है मैं अपनी बैंसी बैसी बाते करता हूं मेरी मासी बैसी बाते करता हूं और मैंने आपके बच्चे के रिपोर्ट देखी आपका बच्चे बड़ा होश्यार है कि हर टेस्ट में पास है लेकिन 25,000 डोनेशन देने पढ़ेंगे आपको पंदरा हजार क्याश और दस हजार स्कूल के नाम पर चट अच्छी सजार आकल हमारी कंट्री में हर डिपार्टमेंट में यही रेशी चल रहा है इतने पैसे तो मेरे पस है नहीं तो आप अपने बच्चे को मुंसिपालिटी स्कूल में डाल दीजिए बड़ा होते ही मुंसि मैश भाई मैश भाई लखी के स्कूल कड्मेशन हो गया क्या अधे नहीं यार वह लोग पच्चीज़ा डोनेशन मांग रहे हैं पच्चीज़ार आओ ने तु क्या मैं बिग भी जाओ न तो इतनी रखम नहीं ला सकता अईयो वेके तुमारे दुश्मन पच्चीज हजार अब कोई रखम है क्या तेरे लिए नहीं है क्योंकि तुम हातिम्ताई है न तो आप पर भी हातिम्ताई के भाई हैं देखो मैश भाई एक रखमें संदल की लगणियां डाल को स्मगला लाको दी दालो तेरा मतलब मैं रिश्वत लूँ रिश्वत में भाई आजकल इसको मे त overe तनक्ला है और तूजीम्हां वह श्राम की कमाई है और मैं हराम की कमाई को कभी हाथ नहीं लगाओंगा अयो तो यह मिया भाबी ह्राम के कमाई को हातों हाथлагा जाको बिसमल्ला बोलको अपनी रिक्षा को हलाल करके 살아 好 औरे केल अम उन्मोडर कमायी को है ऑना यह कैश और यह राज चेक 15,000 कैश यह रख दो जल्दी वेरी गुड और 10,000 का चेख के पाज जमा कर दो और कलते बच्चे को स्कूल भिज दो तेंक्यू यह थैंक्यू थैंक्यू वट इस अप्लाइस आशा तुम आए रेश्मा तुम लखलों से कब आई हमें यहां के काफी दिन हो गए है और तुम यहां कैसे जाए आपने बेटी कि अन्मिशन के लिए यह मेरी बेटी लटा है अच्छा बेटा आँटी को नमस्ते करो नमस्ते अंटी नमस्ते और यह है मेरा बेटा लकी इसको भी यहां अधिशन मिल गया है बहुत स्वीट है अपने बाप पर गया है यह मेरे हजबन महेश है और यह मेरी लकनों की सहली आशा है इनके हजबन एक बड़े ट्रावल एजन है है नहीं ठी ट्रैवलिंग एजनसी मे काम करते करते लंब भी ट्रैवलिंग पर चले गए अरे इतनी संजीदा बात और आप हसके बोल रही है भाई साब जिंदगी एक मजाख है हसते हैसे गुजारते एदिवे आप लोग बैटकर बात करो मैं फॉर्मिली डिस पूरी करके आता हूँ चलो चलो मैडम आम महेश य है मेरा काई तभी ताइम मेरे तो आरा ना लकी के लिए बहुत अच्छे अच्छे कपड़े हैं बदरू कल एक हाते ने नशे का जाड़ खा लिया और उसके बाद चार-पाज आदमियों को मार दिया पुरा का पुरा गाउं सत्यानास कर दिया जब इनसान नशा करको हैवा बन जाता तो है अवान नशा करको शैतानी बनेंगा ना क्या डाइडी मैं भी शीट प्योंगा आप यह बिल्कुल अपने बाप जैसे लग रहा है अभी यह पेपर मिंट का चिगरेट पी रहा है कल यह असली चिगरेट पेएगा ना तब आपको पता चलेगा आओ बाभी बिल्कुल ठीक बोलती है कल में साथ चलकू मेरे को बताना बताएंगा ना मैं साले को बिल्कुल ठीक कर देता हूँ आओ बेटा यह बैटा ले तुट्टा मारे नाख सी धुआ निकाले तम बढ़ी आ आएगा लात बढ़ी अा बदारे का है रे वह सिकरेट वाला हा नाख से धुआ निकाला आजे वह मैं वं वाई भाई तुम्हें या खड को तौशा देखो मैं इस तकले कि अ हजाह मत करता हूँ आओ तकलू तुम्हें लोगा स्कूल में सिगरट पीने को आते या पड़ने को आते हैं बोलू कि एड़ मास्टर को चल रहे भाग रहे बाग आरे लगी बैठ यहां पर तू रहे टकलू तु यह बच्चे लोगां को सिगरट पीना काई कुछ सिखाता रहे अरे भया हम इन लोगन वो नच्चे लोगन दिखाय।